हरिओम। मैं श्री प्रवीण सिंह मारुति सावंत, भाईंदर उपासना केंद्र। Bapu हमारे लिए नए नहीं, क्योंकि जब Bapu जी का प्रवचन डिसोलवा हाई स्कूल दादर में होता था, तभी मेरी माँ और मेरी बहन वो प्रवचन के लिए जाते थे। बाद में मेरे बड़े भाई जो अभी हयात नहीं है, वो खुद की तबीयत के वास्ते Bapu जी के क्लिनिक में, दादर में जहाँ क्लिनिक था Bapu जी का, वहाँ ट्रीटमेंट के लिए जाते थे। बाद में Bapu का प्रवचन न्यू इंग्लिश स्कूल बांद्रा पूर्व में शुरू हुआ। वो समय मेरे दूसरे भाई और उनकी बीबी जो नाला सोपारा में रहती है, वो उपासना केंद्र मेंबर के साथ हर गुरुवार Bapu के प्रवचन के लिए आती थी। इसलिए मैंने कहा कि Bapu हमारे लिए नए नहीं है। मैं मुंबई में रहता था, कुछ जगह की वजह से हम लोग सन दो हज़ार आठ में भाईंदर में रहने के लिए आ गए। न्यू गोल्डन नेस्ट में हमारा सात सौ पचास स्क्वायर फुट जगह थी। अब उधर वो टाइम मेरे को जानकारी मिली कि यहाँ उपासना केंद्र है, लेकिन आने के लिए टाइम नहीं मिलता था, समय नहीं मिलता था। कुछ वजह से मैंने वो जगह चेंज कर ली और लोढ़ा में मैं आ गया तीन सौ पैंसठ सिक्सटी फाइव स्क्वायर फुट में। और जब से मैं भाईंदर में आ गया दो हज़ार आठ में से, तभी से लेके आज तक कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चालू थे। इतने फैमिली प्रॉब्लम हो रहे थे कि एक्चुअली हम दोनों ही घर पे थे, फिर भी रोज़ कुछ ना कुछ झगड़ा होता था। अभी क्या पता, कुछ मालूम नहीं। और इतना कंटाला आ गया, मेरी लाइफ स्पॉइल होने को आई। और मैंने एक डिसीज़न लिया, Bapu की प्रतिभा के सामने खड़ा हो गया और Bapu जी को विनती की कि Bapu जी अभी कुछ हो नहीं रहा है, मेरा जो लाइफ है वो भी स्पॉइल हो रहा है, तो मैं अभी खुदकुशी करूँगा, Bapu जी बुरा नहीं मानना। और मैंने वो दिन फिक्स किया जिस दिन मेरे को खुदकुशी करने का है। वैसे तो मैं खार में जॉब करता हूँ, रोज़ छः बजे छः बजकर छः मिनट की बोरीवली गाड़ी पकड़ता पकड़ता हूँ। और मेरी आदत नहीं है चलती गाड़ी पकड़ पकड़ना, ये तो मेरी आदत नहीं है। लेकिन वो दिन ऐसा था कि मेरे को जो मेरा डिसीज़न है वो करने का ही था। वो तो वो दिन गाड़ी छः बजकर दस मिनट पे आई थी खार में, और मैं ऊपर स्टेशन से लेके जैसे गाड़ी देखी, मैं भाग के वो चलती गाड़ी मैंने पकड़ी। मेरे को पता नहीं क्या हुआ, जैसे मैंने गाड़ी पकड़ी वो गाड़ी का दरवाज़ा मेरे हाथ में आ गया और मैं बाहर लटकता रह गया। अंदर से पैसेंजर चिल्ला रहे थे, अरे भाई इसको ले लो अंदर, ले लो अंदर, लेकिन कुछ नहीं हो रहा था। मैं तो समझा आज मेरा कुछ हो ही जाने वाला है।
लेकिन क्या हुआ पता नहीं, स्टेशन छूटने से पहले किसी ने मेरे को किक मारी और ट्रेन के अंदर ढकेल दिया। और जैसे ढकेल दिया मैं गाड़ी में आ गया। पता नहीं कैसे क्या हुआ, पैसेंजर तो बहुत चिल्लाने लगे, आपको समझता नहीं क्या, तीन मिनट के बाद गाड़ी रहती है। मैं चुप बैठा, मैं कुछ कुछ नहीं बोला। शाम को घर पे गया, चाय ली, रोज़ की तरह खाना खाया। घर में कुछ ऐसा बोला ही नहीं, कुछ हुआ ही नहीं, और खाना खा के रात को सो गया। लेट नाइट में मेरे को लगा कि कोई मेरे पास आके बैठा है और मेरे से मेरे को उसने उठाया, उन्होंने उठाया और बोले क्या ज़्यादा खुमखुमी थी क्या खुदकुशी की, खुदकुशी करने गया था ना, मैं तुमको दस बार बोला कि मेरे ऊपर विश्वास रख, विश्वास रख। आज क्या हुआ, क्या होता था अगर मैं कुछ नहीं करता था तो आज तो तेरी डेथ होती थी, पक्का था तेरी डेथ का आज। लेकिन मैंने आपको संभाला। क्यों संभाला? कि मेरे को मालूम है सब तुम्हारे प्रॉब्लम्स। मैं रोज़ बोलता था कि हो जाएगा लेकिन थोड़ा धीरज रख, लेकिन धीरज रखने के लिए मेरे पास समय नहीं था। मैं कंटाल आया, मैं बहुत कंटाल गया था उसके बारे में। Bapu ने, मैं Bapu ही समझ रहा था उनको, क्योंकि मेरे को दिख नहीं रहा था कोई व्यक्ति मेरे सामने आए, पूरा अंधेरा था घर में। उन्होंने कहा मुझसे कि देख तेरा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, थोड़ा धीरज रख, विश्वास रख मेरे ऊपर, और इसके आगे इसके खुदकुशी बारे में सोचना भी नहीं। और इतना बोल के जो अज्ञात व्यक्ति जो मेरे मेरे को बोल रहा था, मेरे को सुना रहा था, वो गायब हो गया। मैं नींद में से उठ गया और मैं खोज रहा था कहाँ है वो, कहाँ है वो। और सामने मेरे घर में बापूजी की प्रतिमा है, उसके सामने मैं खड़ा रह गया और बापूजी को बोला, बापूजी क्षमा मांगता हूँ, क्या हुआ था मेरे को पता नहीं, आप मेरे को बार बार बोल रहे थे कि हो जाएगा, तुम्हारा प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा, लेकिन बापूजी सहा नहीं गया, इसलिए मैं ये डेयरिंग की, लेकिन आज तुम्हारी वजह से मैं बच गया, इसके आगे मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा। और इतना बोल के बापूजी का आभार मान के मैंने बापूजी को कह दिया कि Bapu you are a great. Hariom Shri Ram अम्बज्ञ नाथ संविद।